हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में देखिए मैं प्यारा सा एक डोरमेट बना रही हूँ, जो बहुत बड़ा सा बना हुआ है। इसे मैंने ऊन से बनाया है और आप इसे पुरानी साड़ी, चुन्नी या लेगिन किसी से भी कलरफुल बना सकती हैं। तो यहाँ मैंने कई कलर लगाए हैं। अगर आप चाहिए तो सिंगल कलर ये ब्लैक को बनाइए और ये बाकी फल फलियाँ जो हैं बहुत ही सुंदर बनी हैं, इसे एक कलर से भी बना सकते हैं। तो ये अभी मेरा हाफ बना है और इसे फिर पूरा राउंड शेप में इसी डिज़ाइन को रिपीट करते जाएँगे तो ये हमारा राउंड शेप में बन जाएगा। तो यहाँ पे ये डिज़ाइन जो है मैंने फोर्टी फंदों में ये बड़ा सा डोरमेट बना रही हूँ। तो आज मैं आपको थर्टी फंदों में थोड़ा छोटा डिज़ाइन बना के दिखाऊँगी। तो इसके लिए ये देखिए, यहाँ पे मैंने सिलाई पे आपका अगर ऊन पतला है तो डबल कर लीजिए और मोटा ऊन है तो सिंगल करिए। और यहाँ पे थर्टी फंदे लिए हैं। ये फंदे जो हमें जोड़े में चाहिए, thirty thirty two, forty forty six इस तरह से जोड़े में रहेंगे तो ये डिज़ाइन हमारी आसानी से बनेगी। और फंदे डालने के बाद हमें सबसे पहले ये सीधी तरफ है हमारी, इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो ये पूरी सिलाई हम उल्टा बना करके फिर आपको बताते हैं कि क्या करना है। ये देखिए, ये इस पूरी रो को ऐसे उल्टा उल्टा बनाना है और जब हमारा लास्ट वाला फंदा आएगा तो धागे को पीछे करके हम एक ये सीधा बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब फिर हम बैक साइड आ जाएंगे और इस बैक साइड पे हमारा ये बीच में साइड में जो है वो दूसरा कलर आएगा। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए ब्लू कलर ले लिया है, ये एक और एक, ये दो फंदे हमारे ब्लू के हो जाएंगे और फिर ये हमारा क्रीम कलर आ जाएगा। और बैक साइड से फिर इन सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा ही बनाएंगे। तो ये डोर मेट मेरा जो है वो सीधी तरफ से भी उल्टा ही बन रहा है और उल्टी तरफ से भी उल्टा ही बनाना है। तो इस तरह से दोनों साइड से हम उल्टा उल्टा बुनते हुए इस डिज़ाइन को हमें बनाना है। तो ये देखिए सारे फंदों को हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे। बहुत ही आसान और इजी सी डिज़ाइन है और आप पुराने कपड़े से बनाइए तो ये भी और भी बड़ा बन करके आएगा।
और ये देखिए, जब हम ये लास्ट में आएंगे यहाँ पे तो एक और एक दो फंदे हमारे रह जाएंगे। अब यहीं से हम बैक हो जाएंगे, सीधी तरफ आ जाएंगे और इस धागे को आगे करके और फिर यहाँ से हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा साइड के दो फंदों को हम छोड़ देंगे और उसके बाद के फंदों को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे हमारा ब्लू कलर आ गया है। तो अब इस येलो वाले धागे को पीछे करेंगे और ऐसे तरह से ये पीछे करके और इधर आगे की तरफ से इसको आगे करेंगे तो ये दोनों धागे हमारे ये क्रॉस हो जाएंगे। और फिर एक उल्टा और लास्ट वाला हर बार एक हम सीधा बनाएंगे। और फिर यहाँ पे हम बैक साइड आ जाएंगे तो ये दो ब्लू को हम ब्लू से ही बनाएंगे, एक और एक दो। अब दो फंदे और हमारे ब्लू हो जाएंगे। तो हर बार येलो के दो फंदे हमने ऐसे ब्लू कर देना है। और फिर हमारे जो येलो फंदे हैं, लाइट येलो मैंने लिया है, इसे फिर हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। और इस पूरी रो को इस तरह से हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। और ये देखिए, ये पहले से दो फंदे मैंने छोड़े थे और इस बार भी हमारे दो फंदे छूटेंगे, तो ये दो और दो चार हो जाएंगे। और फिर यहीं से हम बैक हो जाएंगे और हर बार इसी तरह से हम दो दो फंदे को छोड़ते जाएंगे साइड में। और फिर इधर से सारे जो येलो फंदे हैं उनको हम येलो से बनाएंगे। और यहाँ पे हमारा ब्लू कलर आ गया है, तो धागे को इधर आगे की तरफ करेंगे और इधर साइड से हम आगे निकाल करके इस ब्लू वाले को फिर उल्टा उल्टा बनाएंगे और लास्ट वाले फंदे को फिर धागे को पीछे करके हम सीधा करेंगे। और फिर हम जब बैक साइड पे आएंगे तो जो हमारे ब्लू फंदे हैं उनको ब्लू कलर से ही उल्टा बनाएंगे।
और ये येलो के ये एक और एक, दो फंदे हमारे और ब्लू से हो जाएँगे। तो इस तरह से हमारे दो दो फंदे इधर के ब्लू के बढ़ते जाएँगे और इधर साइड से हमारे दो दो फंदे कम होते जाएँगे। तो इस तरह से कम होते हुए ये बीच में आएँगे और इधर से ये ब्लू बढ़ते हुए ये बीच में आएँगे। तो ये बीच में आने तक हम आपको बना करके दिखाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैंने फंदों को कम कर लिया है। तो ये देखिए हमारे ये दिख रहे हैं। हर बार ये दो दो फंदे मैं छोड़ते गई हूँ हर सिलाई पे और इधर से हमारे दो दो फंदे ब्लू के बढ़ते गए हैं। और अब यहाँ पे बीच में हमारे देखिए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे येलो के बचे हैं। तो हम ब्लू को पहले ब्लू कलर से ही बनाएँगे। ये देखिए ब्लू वाले फंदे हो गए। इस येलो को भी ये एक, दो फंदे और ब्लू कर लिए। ये एक और एक, दो। अब ये देखिए दो फंदे बचे हैं। अब यहीं से हम बैक हो जाएँगे और यहाँ पे इस दो येलो को येलो करेंगे और ब्लू धागे को क्रॉस करते हुए ब्लू फंदों को हम ब्लू कलर से बनाएँगे। ये देखिए इस पूरी रो को मैंने कर लिया है और यहाँ इस डिज़ाइन में देखिए ये हमारा ये येलो कलर है, ये यहाँ तक अब हमारी ये डिज़ाइन बन गई है। अब इसके आगे ये ब्लैक ये दिख रहा है, अब इसे हम यहाँ ब्लू कलर से लगाए हैं तो हम ब्लू फंदों को पहले ब्लू कलर से ही बनाएंगे। ये शुरू के हमारे जितने भी ब्लू फंदे हैं उनको हम ब्लू कलर से करेंगे। ये देखिए जितने भी हमारे ये ब्लू फंदे हैं उनको हम ब्लू से कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारा येलो कलर नहीं रहेगा और इस दो ब्लू को छोड़ करके फिर अब यहीं से हम बैक हो जाएंगे और इन सारे फंदों को सीधी तरफ से फिर हम उल्टा उल्टे बनाएंगे। अब यहाँ से हमारा येलो कलर नहीं रहेगा, सिर्फ ब्लू कलर से हमारी ये डिज़ाइन पूरी बनेगी अब। और ये आखिरी वाला फंदा जो है वो हर बार की तरह हम सीधा बनाएंगे। तो ये सीधा बनाने से देखिए ये हमारी ये चोटी बहुत खूबसूरत सा ये बन करके आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए इस डिज़ाइन में हमने यहाँ तक ये येलो है, यहाँ तक हमारी डिज़ाइन बन गई है। अब उसके ऊपर जो ये ब्लैक वाली डिज़ाइन है, ये यहाँ पे मैंने ब्लू कलर लगाया है, उसे मैं बना रही हूँ। तो अब बैक साइड पे जब हम आएंगे तो सिर्फ ब्लू कलर के धागों से ही हम बुनाई करेंगे। तो ये जितने भी ब्लू फंदे हैं उन्हें हम बनाएंगे।
और ये देखिए, पहली बार दो ब्लू छोटे थे, अब दो ब्लू और छोड़ देंगे और फिर बैक हो जाएँगे। तो इस तरह से हर बार हम दो दो ब्लू के फंदों को कम करते जाएँगे और लास्ट में जब हमारे पास दो फंदे रह जाएँगे तो वहाँ तक मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ। ये देखिए, हर बार ये दो दो फंदे ब्लू को जब हम छोड़ते गए हैं तो यहाँ पे अब हमारे उल्टी तरफ़ सिर्फ़ चार फंदे ही बचे हैं। तो इस चार फंदों में सिर्फ़ एक और एक दो फंदों को ही बिनेंगे, फिर धागे को बाहर की तरफ़ करके बैक हो जाएँगे। और इस पहले वाले फंदे को तो हम उल्टा बिनेंगे और दूसरे वाले फंदे को हर बार की तरह आखिरी फंदा है तो हम सीधा बनाएँगे। अब ये देखिए, यहाँ से हमारी ये एक कली बन के तैयार हो गई, ये हमारी एक कली। अब यहाँ से हमारा ये दूसरा कलर लगेगा। अगर आप चाहते हैं सेम कलर लगाना तो इसी धागे को फिर हम यहाँ से रिपीट करेंगे और दूसरा कलर लगाना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, अब यहाँ से हमारी दूसरी कली शुरू हो जाएगी। तो ये पहले ये एक और एक दो फंदों को ब्लू से बनाएँगे और अब यहाँ पे हम सेम कलर लगाइए या दूसरा कलर। तो यहाँ मैंने रेड कलर ले लिया है। तो अब हम रेड कलर से इस सारे फंदों को बिनेंगे। जितने भी फंदे हमने छोड़े थे, ब्लू वाले भी और येलो वाले भी, अब इन सारे फंदों को हम रेड कलर से बनाएँगे। तो हम बना करके फिर दिखाते हैं आपको। ये हमारे जितने फंदे हैं आखिर तक हम बिनेंगे। और ये देखिए अब हम सीधी तरफ़ आ गए हैं। इस तरह से हमारी ये बन गई डिज़ाइन। और यहाँ से हम पहले फंदे को ऐसे ही स्लिप कर लेंगे और फिर जितने भी रेड फंदे हैं उनको उल्टा उल्टा बनाएँगे। जैसे हम रो वन बना रहे थे, जहाँ से हमने स्टार्ट किया था बिल्कुल वैसे ही आ गया। और रेड फंदों को हम रेड से बनाएँगे और ब्लू वाले को फिर ब्लू से करेंगे। ये देखिए जितने रेड थे मैंने रेड कर लिया, धागे को पीछे करके ब्लू धागे को हम आगे करेंगे और ये एक हमारा उल्टा और आखिरी वाला फंदा हमारा सीधा बनेगा। अब हम बैक साइड पे जब आएँगे तो जैसे हर बार हमारे दो दो ब्लू के फंदे बढ़ रहे थे वैसे हम बढ़ाएँगे। तो ये दो ब्लू थे और एक और एक दो ब्लू और हो जाएँगे। और फिर यहाँ से हमारा रेड कलर, इन सारे फंदों को फिर हम रेड से बनाएँगे।
और फिर आखिरी के दो दो फंदे हर बार की तरह हम छोड़ते जाएँगे और यहीं से हम बैक होंगे। तो इस तरह से फिर हमारी ये दूसरी कली स्टार्ट हो गई। तो हर बार ये ब्लू के दो दो फंदे इधर रेड की तरफ़ आते जाएँगे और साइड के दो दो फंदे हमारे ये छोड़ते जाएँगे, जैसे मैं येलो वाले में कर रही थी। तो इस तरह से हर कलर को लगाते हुए या सेम कलर को लगाते हुए हमारा ये door mat जो है इस तरह से बनेगा और इसी को आगे बनाते जाइए। तो आपके बारह या चौदह कलियों में जैसा आपका हाथ ढीला या कसा चलता हो, उस हिसाब से ये हमारी फलियाँ बनेंगी और लास्ट में आकर के इसे भी हम बंद कर देंगे जब हमारा ये डोरमेट पूरा हो जाएगा राउंड और फिर यहाँ से सिलाई कर देंगे। तो मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.